अपने पसंदीदा एक्शन मुवीज के लिए सब्सक्राइब करें एक्शन हिट्स और बेल आइकन दबाना मत भूलें अपने शलें लूलें हलो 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 जोनी यस होंग कॉंग से आया हुआ शाकार सहब का दो करोर का माल गोदी में फस गया है माल फस गया यह कैसे हो सकता है वो कस्तम ओफिसर जो शाकार सहब से मिला हुआ था उसका ट्रांसफर हो गया है अब हमें गोदी के गोदाम में जाका डाल कर ही माल निकालना होगा ओके है तुम लोगों ने कुछ नहीं देखा अगर किसी ने हमारे खिलाफ गवाई दी तो उसे जिन्दा जला दिया जाएगा है बड़ान! जिस तरह से चेल आसमान से उतर कर जमीन पे तल पड़ाने वाले कीडे मकोडों को पने पंजों में दबोच के शांद कर देती है उसी तरह से हम चोर बदमाश और डाको को शांद कर देते हैं हमारा नाम प्रशान थे कौन थे हो गुंडे उनका हुलिया बताओ ताकि पुलिस उनको ग्रेफतार कर सके खामोश क्यों खड़े हो तूम बताओ तूम बताओ इंस्पेक्टर साब ये बिचारे लोग क्या बताएंगे सब डरे हुए हैं अब आई न हमारे जो हम बताते हैं आपको आईए ये तुम लोगों की पहली गलती थी इसलिए गोलिया परचाईयों पर चली अगर तुम लोगों ने दुबारा ऐसी गलती की तो गोलिया सीध ही तुमारे सीने पर चलेंगी कौन है वो जिसने शाकाल से दुश्मनी करके मात को दावत दी है बास वो एक कुली है जिसका नम प्रशान्त है प्रशान्त यह रामू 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 है अई देखो अरे हम उथर चिला रहें मोटर गाड़ी के हान के माफिक और हमारा भीया तो एकदम पड़ने में लगा हुआ है रामू यह तो आप तुमारे ले क्या लाए है आंटेनिया आए यह आउंटेनिया नहीं फाउंटेन पैन् अरे वही तो हम कह रहे हैं अब हमको अंग्रेजी सिखाता है है परवती अरे परवतिया अपने रामू तो बड़ा फटा फटा अंग्रेजी बोल रहा है भाई बड़ा होसियार हो गया है यह तो हम समझ गहें पहले यह बताओ हम इतने देर तक तुम घा रहे हैं हम थाना गये थे हाँ काहे अरे जो चोर सब भाग गये थे न वो सब के सब पकड़े गए वह सब भाग के जाएंगे कहां कल कोट में उनके खिलाब गवाई देदेंगे तो साले सब ठीक हो जाएंग नहीं तुम गवाई नहीं दोगे हम नहीं दूगा अरे हम अकेला आदमी जो अपनी आखों से देखा है हम गवाई नहीं दूगा सब छूट जाएंगे कहा ना ये गवाई तुम नहीं दोगे हमने सुदा है वो सब गुंडे हैं जहनले हैं देखो हमरे गाउं में कितने जहरीले साप भरे हैं उनके डर से कोई गा तुमको मुन्ना और हमारी कसम तुम कल कोट में गवाई नहीं दोगे और अगर तुम पार्वती रामू हमारी जान है और तुम हमारी जहान हो तुम लोगे कसम के बतले हम कुछ भी कर सकते हैं कुछ भी चाहे तो हमरे बतन के खून काय का कत्रा मांग लो हस्ते हस्ते दे दे तो तुमी वो कूली हो जो कोर्ट में हमारे आदमियों के खिलाब आवाज उठाना चाहता है आवाज उठाना तो बहुत हलकिसी चीजे साहिब अगर हम चाहे ना तो उनलों के अर्थियां भी उठा सकते हैं मगर हम आपको पहचाने नहीं साहिब मेरा नाम शाकाल है जो हमारे खिलाब आवाज उठाता है हम उसे खामोश कर देते हैं बहुत उची उची बाते कर रहे हैं हां अरे हम वो है जो उड़ती चिडिया के पंक काट को उसको शांत कर देते हैं हमरा नाम प्रशान थे बच्चा जब तक आग से जलता नहीं उसे खिलावना समझता है जरा उदर देखो मेरे एक इशारे की देर दोनों लाश में बदल जाएंगे अरो तू अधालत में वही कहेगा जो मैं चाहूंगा माई बाप हम गाओं से सहर आये थे बहुत बड़ा आदमी बनने के लिए लेकिन भागे देखें कि हम बन गए साला एक कूली हैं लेकिन बड़ा आदमी बनने की इच्छा हम अपने दिल से निकाल नहीं सके हो जो इसलिए मौका मिलते ही चोरी की और पकड़े गए और घबरा के सारा का सारा इल्जाम हम इंदेवता सरूप लोगों को उपर लगा दिया लेकिन हजूर माई बाप अब हम यह सुएकार करते हैं कि यह सारा कसूर हमारा है और यह लोग बिलकुल बेकसूर है चूंकि मुझरिम प्रशांत ने खुद इक बाले जुर्म कर लिया है इसलिए अदालत उसे ताजिरात हिन जेरे दफ़ा 276 के तहट दो साल खायत बामुशक्कत सजा देती है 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 कर दो कर दो ने, में बही जोने टो ने, में बहीो जोने! का बापी भाईया क्या चोर है कि तुम को क्या लगता है तुम्हारा भाईया चोर है तो फिर वह जेल क्यों गए लॉक्ष कि लड़के उनको चोर क्यों कहते हैं तुम को याद नहीं, रामू, जब हमारे कनपट्टी में पिस्तोल रगती थी, तो तुम्हारे भाई में हमारे जान बचाने के खातिर, चोरी का जूटा एल्सम अपने सर ले लिया था, देख रामू, तेरे भाई तो देवता है देवता है प्रशांद, तुमको जेल में भी खाना मिल जाता है, लेकिन बाहर रामू और पारवधी को क्या खाना नसीव हो रहा होगा पारवधी बहन, तुम अपने मंगल सुत्र भीच रही हो, हाँ लाला, मैं जानती हूँ एक सुहागन का मंगल सुत्र, उसकी चीता के साथ ही जलता है, लेकिन मैं बदनसीव हूँ, जो जीतेजी अपने सुहाग के निशानी को बेच रही हूँ, तक अपने सुहाग का सपना पूरा कर सको, लाला, उनके एक ही सपना है, उनका भाई राम पर लिखर बहुत बढ़ आपमी बन चाहे, और आज, आज उसकी फीज बने की आखरी तारीक है, आच्छा, अच्छा, ये लो 200 रुपया, अच्छा, लाला, अच्छा, इरे इसकुल के फीज याद से दे दे नह है, हुआ हुआ है, अरे वाँ, 200 रुपया, कहां से लाई, पती माहराज तो जेल में चेक्टी पीछ रहे है, और ये याँ ज्टी है और ये ग्यों की तरह पिस रही है, लगता है इसने भी चोरी काम शुरू कर दिया, ह्हा, हाँआ हाँ Şeg वापस कर दो और आम काना सकूल या श्कुल से कर जाए गा दे दो टौ यह ऑन आं की तो विय रुपिया तो बीह वापिस नहीं देंगे तो ते लागा टी अग? क्या से लागा टी? अच्छी हूँ अपना राम तो ठीक है ना? अच्छा है उसके इम्तहान के तैयारी ठीक चल रही है? हाँ उसकी फीज भर दी तुमने? हाँ भर दी पैसे कहां से मिले? वो मैंने पहले से कुछ पैसे जमा किये थे और फिर मुझे एक नौकरी भी मिल गई हाँ हाँ पारवती हमरा तो एक यह सपना है कि राम पढ़ लेके बहूत बड़ा आदमी बंचा है उसका ख्याल रखना पारवती अब तो तुम ही उसके सब कुछ हो अरे तुमारा मंगल सूतर कहा है? मंगल सूतर? मैंने मैं पीच ड़ागा स्कूल की फीज चुदेनी थी ओफ पारवती तुमना चेहरा देखके हमको समझ जाना चाहिए था कि तुम लोगोने मेरे बगार कैसा दिन गुजा गया होंगा तुम रो क्यों रही हो पारवती रोमार तुमने तुमने जो कुछ भी किया है मुनना को एक बड़ा आदमी बनाने के लिए किया है यह सब कुछ करने के बाद भी मैं उसकी स्कूल की फिर्द ना दे सकी दो तिन से उसे ठीक से खाना भी ने दे सकी मंगल सुत्रों बेजकर जो पैसे मिले थे वो सब उन गुंडों ने चीन ली है जिन्ड तुम चेल बेजवाय था दो मत पारवती जिन गुंडों ने तुमसे तुमारा मंगल सूत्र चीना है चीनों ने मेरे मुनना की फीस और उसकी रोटी चीनी है उन जाली मुसम में उनके चिंदगी चीनी हूंगा All right Jack, how about you? Fine All right Well. Yeah All right All right All right All right ये पूछो कि हम क्यों आये हैं जिस गरीब की बीवी का मंगल सूत्र बाजार में बिखने के लिए आ जाए जिसके छोटे भाई के फीस का पैसा छीन लिया जाए और वो जब कुछ बोले तो उसे कुट्टे कितना मारा जाए उस गरीब के खून का उबाल जेल तो क्या दुनिया की कोई दिवार नहीं रौप सकती है तुम लोगन हमेरे मुन्ना की जिन्दगी का एक साल बर्बाद किया है हम तुम लोगन की पूरी जिन्दगी बर्बाद कर देंगे तुम लोगन से भाए कि अपने पर तो कि अपने कि अपने कि अपने कि कि मैंने तुम लोगों को पहले ही कहा था कि तुमारी दूसरी गलती का अंजाम तुमारी मौत होगी इसलिए उठाओ पिस्तॉल और अपनी मौत की रस्म को अदा करो उठाओ तनपटी पर रखो और चलाओ गोली मुझे पहले से ही शक था कि मौत के डर से तुम लोग गद्दारी पर उतराओगे इसलिए मैंने तुमारे पिस्तॉलों में नकली गोलिया भर दी थी लेकिन मेरे पिस्तॉल की गोलिया असली है पर्षू की लाश चाहिए आज अभी इसी वक्त ठीक है पर्षू कौन पर्षू कॉलो जल्दी करो तुम इतनी रात को खी तुम जेल तो नहीं हैं नहीं नहीं हम जेल से छूड़ गए लेकिन आप हम लोग इसी वक्त ही सहर छोड़ देना पड़ेगा अब दोड़ेगा अब लिए पर्षू कुछ नहीं आरे तबाह और बर्बाद तो हम हो जी चुक हैं बर्वती सच्चाई के रास्ता पर चलके हमने दुनिया में आग लग गई अब हम सारी दुन्या उमें आग लगाकर रखते ले अब अब कि अब़िक उन्मा झाला सुप्राब, स्भाइर, देट एंड। कि अब़िक एंड। कि अब़िक, लुट कि अब़िक, अब़िक, लुट रहे हैं प्रुड़ भॉब भी अज़ जन फोर शेले लाया आए याल प्रुच़ अज़ फॉब प्री शेंग इख जड़ प्रुच़ अज़ एड़ थार सो प्षब वारा जई एड़ना बारा हुआ एज़ंगा एपना की सब्सक्शली आज़ा हम देज़ा की अ कल्ग देए्ट लिए्टन फिर्टन दोरी ओज़ा जड़ा पाल दोरी देए्टन फिर्लेह प्रेंज़ा अरुब देड़ाएंगा देए इना च्भाप हम के का यैं ये करतें इस कि टीधेन के अधियर fine कानूं के हम घरीब को वास्ते बना है उपकर नहींड academic इससनर जे गुनार किया है इनको छोड़ो जैण डॉर कि या इना शुक्राश आठार्व डीवडस बोज यही वो आदमी है इसने शाकाल की तखदीर में पहली बार आर लिख दी और इस वक्त जेल में दो साल की सदा कट रहा है आलीपूर जेल में इतने काम का आदमे और जेल में मुझे याद में चाहिए आओ प्रशाम्त आओ यह हमारे बॉस जिन्हों तुम्हें जेल से रहा करने का पूरा इंतिजाम किया है नमस्कार सर आपका यह उपकार में जीवन भर नहीं बूई सकता हूं बोलिए मैं आपके लिए क्या कर सकता हूं सर आओ कारी बैठो मुझे खबर मिली है कल ठीक तीम बजे टाइमन हारबर पर जिस हुजा नाम का एक आदमी शाकाल को पांच करोड रुपए की सोने की डिलिवरी देगा और वही सोना कल साम को पांच बजे साकाल खुद रिड वैली में आकर अपने हाथों से में डिलिवरी कर जाएगा साकाल हम प्रशांत बोल रहे हैं मैं दुश्मन की आवाज को अच्छी तरह पैचानता हूं पैचानते हो तो काम बहुत ही आसान हो गया क्या कि कल ठीक पांच बजे साम को तुम अपने हाथों से पांच करोड का सोना हमको रिड भैली पहुंचाने आओगे समझ गये मैं दुश्मन को सोने का नहीं मौत का तुफा देता हूं अरे किस की तकदीर में मौत है और किस की तकदीर में सोना ये तो तुम्हें कल पना चल जाएगा साम के ठीक पांच बजे इस हो है कि अर्वजर में अडाओ कि अपना ये हैं अपना आओ फुर रवा है कि आज पांच बजने वाले प्रशाने देंकी जी कि पांच बज़े तक आप खुद सोना लेकर रेड वैली पर पहुंचा देंगे लगता है जेल से निकल कर सीधा पागल खाने पहुंच गया और बीना इलाज करा है वहां से लौट आया अकल मेरी आवाज सुनकर तुम चौक गए होगे मैं जब हसता हूँ तो तुम क्या हज्जारों साकाल के दिल तहल जाते टेप बंद मत करना अगर तुमने मेरी आवाज सुनने बंद कर दी तो मौत का धमाका सुन लोगे जो पंद्रे मिनट के अंदर होने वाला है तुम्हारे काड़ी में टाइम बंब फिट है अर्वाजा खोलने जपहले अगल बगल छांक कर देख लो अगर गाड़ी तेच चलाओ और तेच चलाओ अर्थी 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 तुम अपनी चिता से उत्रोगे तब जब हमको माल दे दोगे हमने कहा था ना कि हम उड़ती चिडिया का पर काट कर सांथ कर देते हैं हमरा नाम प्रशांथ है आज बाजी तुमारे हाथ में प्रशांथ लेकिन याद रखना एक ने एक दिन बाजी पल्टेगी तब शेह मैं दूंगा और मात तुम खाओगे अर्याज़ बाज़ हाई हम गाउ वाले आद्मी सत्रण नहीं खेलते बीच में लाइन बना गर कबडडी खेल्ते है और कबड्डी मे बाजी वही जीतता Jis को भाज़ों में दम होता है यह जो कुछ तुम देख रहे हो यह सब तुमारा है कि यह सब हमारा है तुमारा है ने ने तुमारा है यह यह सब हमारा है अब हमरी बावती को आधा पिटखाकर सोना नहीं पड़ेगा मुन्ना के स्कूल के फीच के लिए उसे मंगल सुत्र नहीं भीचना पड़ेगा मुन्ना को अब कोई चोर का भाई नहीं कहेगा जब मुन्ना बड़ा हो जाएगा उसको हम बहुत बड़ा आदमी बनाएंगे बहुत बड़ा आदमी बनाएंगे लावरिस्ट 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 ला यह लावारिस नहीं है यह मेरा भाई है खबरदार जो किसी ने कुछ कहा कोई फ़ेश वी अ का कि अ है ऊछुमें डोस्ट घ्ला गश्वत ड्मान है तरोस्त कीं और दोस्तर करने दूद सुछ क कपते। लेटों पे एक दुझे का नाम एक ने कही तुझे में मानी एक ने कही दूझे ने मानी ना न कहे दुनों ग्यानी ना न कहे दुनों ग्यानी राम से है लक्षमन लक्षमन से राम दोनों के होटों फेए एक दुझे खाराम ऐक ने कही दुझे ने मानी ना न कहे दुझे ने मानी ना न कहे दुनों ग्यानी मेरा रब जो पूछे मुझ से तेरी है किस में खुशी दोनों जहां के बदले में तो मांग लू तेरी दोस्ती मेरा रब जो पूछे मुझ से तेरी है किस में खुशी दोनों जहां के बदले में तो मांग लू तेरी दोस्ती तो एक के दिल की तुझे में जानी ना न कहें दोनों क्यानी ना न कहें दोनों क्यानी तो एने नहीं दुझे ने मानी ना न कहें दोनों क्यानी ना न कहें दोनों क्यानी जाने देंगे जाने देंगे हम यारों के वास्ते मौत जुदा कर सकती है बस अब तो अपने रास्ते जा देंगे जा ले लेंगे हम यारों के वास्ते मौत जुदा कर सकती है बस अब तो अपने रास्ते एक के दिल की तुझे ने जानी ना न कहे दोनों ग्यानी ना न कहे दोनों ग्यानी राम से है लक्षमन, लक्षमन से राम दोनों के होटों पे एक दुझे का आनी एक ने कहे दुझे ने मानी एक ने कही दुझे ने मानी ना न कहे दोनों ग्यानी ना न कहे दोनों ग्यानी प्रफ प्रश प्रफ में प्रफ दिप्र अज़ाई दित इज़ा है कि कि साब हांग कांग से दो करोर के हमारे हीरे सी कुईन जहाद से निकल चुके हैं और पिके साब मैंने उन्हें तीन करोर में बेशने के अंद भिजाम कर लिया हैं कि सॉडी लेकिन क्या तीन करोर रुपे उसकी किमत कम है बहुत कम है कि या है कि हमने टाउनी से वह सादा पांच करोर रुपें में तै कर लिया है कि अज़ इस लिफावे में सारी इंफर्मेशन है कि यह रही तुम्हारे इंफर्मेशन की किमत क्यों कि आज आज अचानक यह सवाल क्यों नाचाने आज क्यों मुझे दर सा लग रहा है अरे तुम्हारे होते हुए कोई मेरा बाल बाका नहीं का सशता पारवंदी डर किस बाद का सच तो यह है कि जो सूकर मन की शांती हमारे तूटे पूटे घर में थी वो मन की शांती समहल की दिवारों में नाचाने कहां खो गई तब हम गारीब जरूर थे लेकिन मन के अंदर एक पक्का विश्वास रहता था कि शाम होते तुम जरूर घर लोटोगे मगर आप अब जब अब देखो बारवती आख से जो आशू अकत्रा टपक जाता है वो फिर आख में वापस नहीं लोट सकता है वह सहीं मुझे भी तुम अबने आख से टपकावास वाकत्रा सबढ़ लोगा या बाभी आभी आवी बाभी आव या का है दूनों कहा है आप लोग अरे या बात ह है भाई आज जुगल जोड़ी बड़ी खुश दिखाई दे रही है भाईया और भाभी आज हम दोनों आप दोनों को दो खुशकवरिया सुनाने वाले हैं खुशकवरी कैसे खुशकवरी राम ने बिजनस मैनेजमेंट के एक्जाम फर्स क्लास में पास कर लिया है तो कि आज मैं जो कुछ भी हूं आपकी वजह से हूं आपने मुझ जिसे लावार इस यतीम को एक नहीं जिंदगी दी है आप मुझे आशीरवा दीजिए कि मैं हर मुझरम को गिरफतार करके कानून के हावाले कर सुख़़ग। रसी आथ झाली है आपिए रालाय है वहालाय आपासा भी हालाय है आपासा लोगन प्रशान्द कुमार और पीके कोब्रा गैंग की चिफ तुमारे पाच करोड के हीरे और तोनी का पाच करोड का मान जिस तरह मेरे कदमों में पड़ा हुआ है उसी तरह समझ लो तुमारी जिन्दगी भी मेरे कदमों में पड़ी हुई है अरे पीके ऐसी बचकानी धमकियों से नहीं डरता है पीके तो जान हतेली पहले के घूमता और जो साला मौत है ना उसको अपनी उंगली पर नचाता है लेकिन इस वक्त तुमारी मौत मेरी सिर्फ एक उंगली के इशारे का इंतजार कर रही है पताओ बदन में कितने सुराख चाहिए अरे हवाओं के चलने से पहाड़ों में सुराख नहीं होते वो देखो अज़िए शाकान एक साला तेरी जिन्दगी इस वक्त हमारे कदमों है पड़ी है लेकिन हम तुझ को मारेंगे नहीं क्या है कि मरने के बाद तुझ को फॉरंग चैन मिल जाएगा इसलिए हम तुमको जिन्दा रखेंगे ताकि हमेशा तुमको तड़कने की सजा तो मिलती रहे यह तो सब कोई जानता है कि दीवारों के कान होते हैं लेकिन दीवारों के पैर नहीं होते फिर बंद कमरे के अंदर टौनी को माल पहुचाने की जो बात चीत हुई थी वो बात शाकाल तक कैसे पहुची वो गद्दार कौन है जिसना अंजाने में सांपों के पिटारे में अपना हाथ डाल दिया हम उस गद्दार को जानते हैं उसकी तस्वीर इन किताबों के पहले पन्ने पे छपी है जो थोड़ी दिर के बात उसके घर की दीवारों पे टंग जाएगी इससे पहले कि आप लोग उस गद्दार की तड़पती वी लाश यहां देखें हम चाहेंगे कि आप लोग उसकी तस्वीर देख लीजी किताब को लिए है कि क्या बात है तरुन कि अपना चेहरा देखकर पसीना आ गया भी चमाप्ची जी अभी तक मुझे को पता नहीं था कि खद्दार कौन है पुझ पर दानी जी लेकिन अब पता लग गया तरुन कि खद्दार तुम हो पुझा जी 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 पुर्टार कीजिए! पाजारों नागों के जहर को निचोडने के बाद जो जहर पनता है उसे प्रशान्त कहते है कोबरा गैंग का चीफ कोबरा लेडि़ीज और जेंट्रेलमन वेल्कम तो आवर फंक्शन आज के फंक्शन की खास बात यह है कि आप लोगों के टेविल पर ताश के पत्ते रखे हुए हैं जिसकी किस्मत में हुकम का बादसा निकलेगा उसको हमारे कलब की सबसे खुबसूरत तांसर मिस रीचा के साथ डांस करने का मौका मिलेगा आप अपने अपने पते उठाए और देखिए कोन वो खुश किसमत है हुआ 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 है हुआ हुआ है है चोरी चोरी आप मेरे दिल में आएए आप के लिए रखा है दिल ले जाएए दिल नो लेंगे आप तो और दे देंगे हुआ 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 ह चोरी चोरी आना क्या जब दिल में आना है, दिल के बदले आपको जब दिल दे जाना है, आपकी मन्जूरी हो तो पिर क्या चाहिए, दिल के बदले आप क्या लेंगे परमाईए चोरी चोरी आप मेरे दिल में आईए, आपके लिए रखा है दिल दे जाएए आपके लिए आपके लिए दिल मेरे इक खाब देखा था, खाब में जिसको देखा तो आप जैसा था आज तक दिल मेरे इक खाब देखा था, खाब में जिसको देखा वो आप जैसा था वो जोरा चेहरा वो निली आखें सभी मिलती है आपसे बाते दिल के बदले आप क्या लेंगे फर्माईए दिल के बदले आप क्या लेंगे फर्माईए दर दर दी जोडी जोडी आप मेरे दिल में आएए आप के लिए रचा है दिल में जाएए कर दिल में आप में आप लेंगे खर्माई कि यो जोड़ा भाप दाएए दोरा देल कया है रचता है कि यदर दाएए दोरा देल में आपका खर्माईश दिल आना हो तो एक पल में आता है, पास लौने को वरना जीवन लग जाता है दिल आना हो तो एक पल में आता है, पास लौने को वरना जीवन लग जाता है नजर में पहली ये दिल को ना था हो गया जिस से यार हो ना था दिल के बदले आप क्या लेंगे परमाईए दिल के बदले आप क्या लेंगे परमाईए चोरी चोरी आप में दिल में आईए आप के लिए रखा है दिल ले जाए ओ चोरी चोरी आना क्या जब दिल में आना है दिल के बदले आप को जब दिल ले जाना है ओ चोरी चोरिया मेरे दिल में आए आप के लिए रखा है दिल ले जाए है जै आप अपी तक है जिया मैंने सूचा के जाते जाते आपका ओटो गराफ लेते जाओ यह जाऊ प्रीज था तेंक यू जानती है यह क्या है कागस का टुकड़ा जी नहीं यह कागस का टुकड़ा मेरी जिन्दीगी का हिस्सा बन गया है तें इम पुच़ा जो है जथेखा है कर दो कर दो कर दो कर दो ये कागस कर टुगडा मेरी सिंदिकी का हिस्था बन गया है हेलो हेलो रिटा राम पॉन दो राम? कौन राम? इलो नाम भी भूल गी क्या बात है हमने कागस के टुकड़े से लेकर आस्मान की उचायों तक अपने प्यार का इजार किया और जिसके लिए इजार किया उसके दिल पर असर तक नहीं अब देखिए जी, मुझे नींद आ रही है क्यों आपको मेरी बात लोरी की तरह सुनाई दे रही है मेरी जिंदेगी फर्की नींद के बाद आप चैन की नींद सोना चाहती है आँ आप जैसिए हसीनों का काम है सोना और हम जैसे मॉष्टंडों का काम है जागना खालो एक है खालो मु कि बिखाना घर्राइब में लग क्रेक छुच सीज़ कि अवर ये भेलाध ये कि डुच कर जैंस जिए में तूज कि आते अच्छ करें पांट्राम कि दारे बैठे कि आश्मान के सारे सिता आये जमीन पर प्षक मुझ तो क्या जिंदेगी लटक गई है मगर कोई फाइदा नहीं यार तुई मुझे कोई रास्ता बता दे कि मैं अपने प्यार के शोलों से उसके दिल को पिखला सकूँ यह कि शोलों से नहीं बर्कुरदार शोले से शोले से हाँ मेरे लेला मजनू के 50% शोले से आजा तायवान नहीं जब कर जाओंगा जान देजूंगा हमेशा हमेशा के लिए उपर चला जाओंगा जानते हैं क्यों जो कि वोलर की जिसका नाम रीटा है मैं उसे बहुत प्यार करता हूँ और अगर इसने सब के सामने मेरे प्यार का इकरार ना किया तो मैं सारी सोसाइटी के सामने सुसाइट कर लूँगा अरे साइबान ये पागल नहीं ये तो महबत की राह में शहीद होने वाला प्रेमी अरे आप देख क्या रहें उसे रोकी ना रोकूं क्यों आशिक का जनाजा है जरा ढूम से निकले हाला मजठ मजठ में लुड़क जाता थो है अब बच गयर अ उससे मूली ना कि मैं से प्यार करती हूं. आप इससे प्यार करती ही जी? भी तरपते ढ सब्रामा ही डरीट थे इसका संड़ जो संड़ हो नेसमें या दोडर है. जो शनको वेसर घंडर हूं. इसलिए को घंडर से रहता है. क्या मतलब मतलब ये कि शराब की बोतल में थम्स अप और पानी मिक्स और इसके मरने का ड्रमा फिक्स हम अब समझी लक्षमन मेरे भाई डार्लिंग टू रिटा को समझा रहा है ना हाँ मैंने सब समझा दिया है लेकिन एक लोचा है यह कह रही है यह तुझे इस जनम में नहीं लेकिन अगले जनम में ज़रूर मिलेंगे क्या हाँ मेरे दोस्त अब तू कूच जा ताके कयामत तक तेरा नाम महुबत की किताब में अमर है हर लंबु अपने आपको अमित्ता बच्चन समझता है अब लक्षमन तु लक्षमन नाई दुष्मन है तु रामका लक्षमन नहीं रावन का विविशन है साले तुझे मैं बात में देख लूँगा मैं रीटा मैं तुम से आखरी पूछ रहीं कर तुम मेरे प्यार करती हो कहना नहीं बल्कुल नहीं ठीक है दुन्हार ऊऽ है दुस्तों तँम्हां जा रहहा है इस दुनिया से ऐससी दुनिया मैं जह पर मेरी आत्माऋ रीटा के प्यार के तलाश में भटकती रहेगी उसके ड्रॉइंग रुम है उसके ब तेरे को तो मैं लाइटरीन में देख लूँगा दोस्तों, उपर जाने से पहले माद दस तक गिनूगा बाद मैं मुझे रोकने के कोजिश मत कर रहा है मुझे शूली पर चड़ा के बाचा बजा रहा है थी, चार, पाच, छे, नचाहर उसे भोल कि तूसे पियार करती है कि एक मालों इव्दास भायएést मेरा कहना मान ले, रोकलिए उसे के धी तूसे पियार करती है इस थाषिए है जोवा pret Laum मैं तूसे पियार करती हूँ स्वाच शुखे हो बेटी तो सो साइट क्यांसर या लेक्षमार्ड जल गई ना रिटा रिटा डालिंग मैं आ रहा हूं मैं अंदर दिया रहा हूं देट्र के टुस्टे टुकडे हो गया और हार टुकडे पर सिर्फ एक ही नाम लिखा हूं रिता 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 तचने मोज है ओँ सुभान अल्ला वारे उपर वाले बड़ी फुरसत से बनाया तुने असीन मुरत को जी में सपना हूँ है इससे खुब्सूरा सपना तो मैंने पहले कभी नहीं देखा इंस्पेक्टर साब नेरे घर से कल रात को इस तरह की साथ सोने की चूडिया चोरी हो गए अजी चोरी तो आपने की रहे मेरे दिल की में रिपोर्ट लिखने कहां जाऊं क्या सोच रहे हैं जी मैं चोर के बारे में सोच रहा था इव रंग किसका जी चोल का चोल खको तो मैंने देखेगी क्या अंखे अंखे जब मैंने चौर को देखा हैories नी तो क्या बता इसका आँखे कैसी थी कि मेरी समझ में आरा है कि आप समझ कर भी नहीं समझना चाहती है आपको क्या समझना चाहता हूं समझी हैं नहीं आपका पता घुल महर 16th Lake Road तौलिगंज अजी आपका पता तो यू होना चाहिए था भाहरों की रानी महपत प्रेम नगर अच्छा तो मैं चलों सिफ रिपोर्ट लिखकर मत रह जाएगा चोर को पकड़ने की भी कोशिश कीजिएगा नमस्ते चोर को तो मैं जरूर पपड़ूगा देवी जी कि अधिकर नजर आते हैं बर्बादी के आसार नजर आते हैं तुस अपना को जानता है क्या पर उसके क्या कहने आई थी यहां लिखाने रपट मगर मेरा दिल ले जटक जड़ा में अटक और यह बता कि वो आई क्यों थी अरे उसकी तो सोने की साथ चूड़ियां चोड़ी हो गई थी लेकिन वो जो मेरा दिल चुड़ा कर ले गई आरे तो दिल क्यों छोटा करता है यार चूड़ियां लेकि उसके घर चला जाएगी तो बात आगी बड़ी आगी अब और अब हैं और चूड़ी तो ब्लुब तो लो जाएगा और कहां से लाओंगा अबे अकल क्या अनाथ और नहीं चूड़ियां खरीदने के लिए कौन कह रहा है चान्दी की चूड़ियों पर सोने का पानी चड़ा के दे ते तेड़ियां मार दे उसके घर में रेड़ क्या मैं अंदर आ सकता हूं अरे आप आप कुछ और पुछने आया है जी नहीं मैं कुछ देने आया हूं अरे इतनी चल्दी आप चुडियां भी लिया है चीज आपकी थी मगर चिंता मुझे हो गई और मेरे एक इशारे पर सारा पुलिस डेपा तो साब की बोलती बंद साब धड़ा धड़ सा चुगलने लगे लेकिन जो असली चोर था वो कुछ बताने को राजी नहीं था फिर मैं उसके करीब गया उसका हाथ पकड़ा और उसकी आखों में आखे डाल दी आपकी आखें इतनी खुपसूरत है जब आप देखती है तो ऐसा लगता है कि सीधे दिल में जाक रही है जी जी तो वो चोर मुझसे इतना डर गया कि फोरां सारी चूड़िया मेरे हावाले कर दी अगर आप चूड़िया पहन के रखेंगी तो चोरी नहीं होगी आपका र सपना और सपना में जी नानी बुला रही है ये नानी जी को बुलाने का और कोई वक्त नी मिला है आप फिर आएगा शुरूर आएगा अब तो आप ना भी बुलाएं तब भी मैं जरूरूरू रहूंगा ये वेल्कम थैंक यू बाबाए बाए बाए कि अब बड़े खुश लग रहे हैं बालक द्रूव कि एस्क्यूज मी नमस्ते नमस्ते मैंने आपको पहचाना नहीं जी मैं जी मैं लक्ष्मन का दोस्त हूं राम मेरा मतलब एक इंस्पेक्टर लक्ष्मन लक्ष्मन यहां है क्या वो यहां आये थे अभी अभी गए है ओँ अब आपकी तो चूडिया चोडी हो गई थी ना हां लेकिन आपके दोस्ते चोड को यू पकड़ा और यू चूडिया बापिस ला दी वाह सच मुझ बहुत स्मार्ट है यह स्मार्ट तो है बलके बहुत ही स्मार्ट है ऐसी जिम् अदमी है किलेकिन का अशोन हैं अच अंक रहे सखिशान ही करना चाहे था ऐसी कोई बात में जहीं ब्हूंइस युन उसका तो जात में अगर प्रिश कि सचेश में यह और कैसा दाग ने मैं वैसे दाग तुचान में है और ढ क्या रदु लड़किया पटा ही लेता है और एक बार लड़की पठ जाए और उसे दिल भर जाए तो उसे अपनी जिंदिगी से ऐसे निकाल देता है जैसे दूद में से मक्षी इसका मतलब है वो दोके बास है आइने दोके बास नहीं है दोके बास तो भुजदिल होते और मेरा दोस्तों महादुर है अब देखी न कितनी हिम्मत से चांदी की चूड़ीयों पर सोने का पानी चड़ा कर आपको जो वह तिये गया है वह वाद कमाल है मेरे दोस्त का तो वो प्रॉड है जीतर है ची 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 एक शरीफ आदमी पर इस तरह के घिनोने इलजाम लगाना ठीक नहीं है इस नौट फिर देखिये साब उसकी नियत तो साफ है वो आपको फसाना चाहता और कुछ तो आपको फसा चुका है और कुछ फसा लेगा और इस फसा फसी की चक्कर में जब आप पूरी तरह से फस जैसे जल बीन मचली नृति भीन बिजली अभी है यह कर घर गया है मैं अजया शूंब यह कर घर आपकप जिए आप अच्छा हुआ अपागे नहीं तो दूस्व कैसे अट तो नहीं तो मेरी तो जाने लिए द्दम आपकी आलत हुए कैसे अजी बूचिए मत और द्भा तो जोर ने अपने दस साथियों के साथ मुझ अकेले पर हमला किया लेकिन मैंने परवा नहीं की मैं उन पर तूट पड़ा और गोलियों की बारिश में एक गोली मेरे सीने में आके लग गई आप खबराये मत सब ठीक हो जाएगा मैंने डॉक्टर लोबो को बलाया है जो मेर मेरे बाप के बाप के नlogo मेरे बाप के बाप कर नम ढुक्तर भोब यह हिंदुस्तान के सबसे मश्यूर डॉक्टर है इनका अपॉइब्मेंट चार साल पहले लेना पड़ता है आठ साल अभी कमसिल हो मगर नादान नहीं यह बच्चा मेरे पास आया इसने दस बाल्टी आसुब हाया और मुझे बताया के लक्षमर मेरा लाव है उसकी जान बच बालियू और होता है इसकी जान बेनगे हम मुर्दियों को जिन्दा बनाते और जिन्दे को अधियर अधिकर बहुत दर्द होता है कोई बात ने बच्चे, जब जिन्दगी ही नहीं रहेगी, तो दर्थ के से रहेगा, वैसे भी बुले काम का भूला नतीजा होता है अजे चुछी है, जुखी आई, यह लो आई, और अब दे प्रेमी को अप्रेशन करो अजे चुड़ो यजे, जोड़ो ज़िए, जुखे मजे खाली याजी, याज़ फिस मौबक की आग़ेगी ना उपधो की चड़ी हो यह जटो ज़िए है पर फोखे है नहीं, रहे बेंदो अ नहीं, बेंदो लाम आपे लक्षमान आपका हाथ लगती है अपका हाथ लगती ही तेक हो गया अपका हाथ है या मर्रम मेरा हाथ मर्रम नहीं बहलन है तू मेरा भाई एला यह बोला बोला रहा तेरा भाई हो तेरा भाई नहीं हो पेस्टेरा दुश्मण उर्ए तेरी सपना का सपना तोड़ने वाला हां अवाई हूँ पहले मैं तुझे अपना भाई वाई पर दोस बनाया, फिर तुझे उल्लू बनाया, मैंने तेवी पीट गव्यभफाइ का इतना बड़ा, नहीं, इतना बड़ा, नहीं, इतना बड़ा जा को घुज़र दिया रहे, मैंने इंसानियत का मर्डर कर दिया, रहे, लो मत मेरे दोस्त मेरे भड़काने पे तो वीटा ने तुझे चपल मारा था मेरे भड़काने पे तो तुझे सपला ने चपल मारा था अब ग्या परे अब एकी रास्ता है कर दो लो मेरे चार्व लाला, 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 आते आते आगे कि इतने दोनों पास हम आते आते आगे कि इतने दोनों पास हम धीरे धीरे बन गए चाहत का हितास हम आजा हाजा हाए रे समा कितना सुहाना दिल ये गाए प्यार का तराना हाए रे समा कितना सुहाना कितना सुहाना दिल ये गाए क्या था तराना आते आते आगे इतने दोनों पास हम धीरे धीरे बन गए कितना सुहाना दिल ये गाए प्यार का तराना हाए रे समा कितना सुहाना दिल ये गाए क्यार का तराना कितना थैस भुसा तेरा पुतना त्यारा जितना प्याार प्यार जीतने को दिल तेरा हम ँख ले शोवड़ तो गॉस्षा तेरा उतना प्यारा जीतना प्यारा प्यार जीतने को दिल तेरा हम हारे सोवड़ काजन से यह था मैंने आखो में तेरा लार हाथ कवन के भेजा मैंने त्यार भरा वेगा उम्र बढ़ाते प्यार की तिक देकर अपनी सास हम जा देख जाएंगे त्यार दा एक नया इतिहास हम आजा, आजा, हर समा, कितना सुहाना, दिल ये गाए, प्यार का तराना, हर समा, कितना सुहाना, दिल ये गाए, प्यार का तराना, दिलों के बीच में क्यूं आए ये संसार, लगता है गोरी तेरा, आचल भी दिवार, दिलों के बीच में क्यूं आए ये संसार, लगता है गोरी तेरा, आचल भी दिवार, जिन्दगी का हर पल भीचे, करते तेरी बाते, तु ही रहे सामने, जब-जब खोलूं मौखे, बनते बनते बन गए, एक दूजे की आस हम, हम एक दूजे पे करने लगे, रब जितना विश्वास हम, आजा, आजा, हाई वे समा, कितना सुहाना, दिल ये गाए, प्यार का तराना, हाई रतमा, कितना सुहाना, दिल ये गाए, प्यार का तराना, हर आते आते आके, कितने दोनों पास हम, धीरे धीरे बन गए, चाहत का एकास हम, आ जा, आ जा, आ हाई. किया बात अ-जगधर भाई? बात दुना बात बचार आ रहा है हुआ? क्या करें बाई पिछले दिनों फुर्लिस का खड़ा कुछ ज़ादा था औरे जगावाथ वाई तोहारे बिना धंद नहीं हाएगे चगावर मैं भूत दिनों से तेरी तलाश में सानुनिः छाज़त्या त्ट बहुआ है बहुआ है जुबुबॉबॉ कर दो प्योंक से अटाओय। झाज़ा एडब कर दो झाज़ा हुऊा हुआा हुआδा हुआई अगर एक फडिए जटा जरुब ऑर बाहा हुआए गजए अश्या जरुब अजट मैंने अज़ा हुआगा हुआई हाँ जब है ाजब इृटा एक रोल एक जब दुटा हुआए कर दो कर दिया कि तुम हर मुजरिम के लिए एक मौत का पैगाम हो आइम प्राउड आफि माइसान थैंक यू सर अब मैं तुम्हें बहुत जिम्हेदारी का कामसाओं पराओं यह है कोबरा गैंग के फाइल कोबरा गैंग हा इस शहर कि हर्स्मॉइलिंग और जूर्म के पीछे इस कोबरा गैं का हाथ है फ्रा जैकर इस गैंग के चीफ-पो आज तक किसिने देखा नहीं लेकिन हम इतना जानते हैं कि ह데 क हर आंदमी के बाय हाथ पर पर कप्रा करनिशान है मुझे उमेद है कि तुम इस गयं का नाम और निशान मिटा दो गो मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश करूंगा सर बेस्ट आफ लाग थैंक यू सर कि अपनी तरफ से तुम कोबरा गैंग की मेंबर बन गई हो यह सर लीना कोबरा गैंग की मेंबर मेरी सबर में यहारा कोबरा गैंग को खतम करने का काम इंस्पेक्टर लक्षमन को मिला अप्म लेकिन उस बेचारे को यह मालूम नहीं कि उसका भाई प्रशानत ही कोबरा गैंग का चिफ है उसे अंधेरे से उजाले में लाने का काम लेना करेगी ताकि घर के चिराग से घर में आग लग जाए इंस्पेक्टर लक्षमन है तुम्हारी वर्दी में बहुत जल्द एक सीतारा और चमकने वाला है कौन बोल रहे हैं तुम्हारा शुभचिन तक आपका नाम क्या है नाम से नहीं काम से वास्ता रखो प्यारे नीना वो लड़की है जो तुम्हें कोबरा गैंग के चिफ तक पहुंचा सकती है जो आज तुम्हें कार नमबर टीसी थेड़ फोर नाइन सेवन नाइन में हाईवे पर मिलेगी कुआ कि कोबरा गैंगा चीफ कोन है कोबरा गैंग को नहीं जानती अगर तुम नहीं जानती तो ये क्या है बताओ चीफ कोन है ये मैं किसी चीफ को नहीं जानती मैं सिर्फ ये जानती हूं कि आज रात को बारा वजे जोन नाम का एक स्मगलर कोबरा गैंग के चीफ को डेंपर मिलन वाला है. जौन. Mr. John, you are under arrest. कि परबग चुके हैं जॉन अब तक नहीं आया है जॉन आ चुका है कि पीरे टोपी में है और सतकडियां मेरे हाथ में अगर अपनी जगह से कोई एक इंच भी हिला तो इस पिस्तॉल की सारी गोलियां उसके सीने में दाग दूगा हुआ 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 है हुआ हुआ है कि इंस्पेक्टर लश्वन तुम्हें चप्त रिविव में फजगे हो एक तरफ तुम्हारा फ़स कहता है कि वह मुझ्रिम जो तुम्हारा भाई है उसे गिरफतार करके अपना फ़र्ज पुरा पर और दूसरी तरफ तुम्हारे भाई का है आप जो तुम पर कर्ज बनकर उसे गिरिफतार करने से रोक रहा है तो है हालो इंस्पेक्टर लक्षमन आज शाम साथ बजे पुरानी खंडर में पचास लाग की सोने का साथ होने वाला है कॉन बोल रहें हैं कॉन बोल रहें हैं कॉ को कर 12 शीज करें कर दो कर दो कर दो कर दो हुए हाद हाद प्राइब प्राइब। क्षच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् ख़या चू कहा रात है जमाँ ख़या चू कहा रकुम रकुम आना तकुम तकुम जाना तकुम तकुम आना तकुम तकुम जाना दीवानी, दीवानी, दीवानी मैं तो सरंब तेरी दीवानी मेह के जवानी जैसे लात रानी तेरे सामने तेरी खाबों की रानी हम है के जवानी जैसे लात रानी तेरे सामने तेरी खाबों की रानी एक तुम एक हम जैसे लात रानी होने दो संगन भुहा देखने बाला ना कोई करनो मन माने दीवाने, दीवाने, दीवाने मैं तो सरम किल दीवाने क्वार्त क्या दीवाने क्या दो अगार्त व्हार्त मैं क्या प्रेश तेरे बिना जाने जले संदकाने आग ये कुछाना पाए बातलों का पाने तेरे बिना जाने जले संदकाने आग ये कुछाना पाए बातलों का पानी आगे चलाएगे जब तुझे पाएगे सब कुछ पाएगे तो ही अपना लाग दुनिया बेगानी दीवानी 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 रात है जमान खोया तू कहा रात है जमान खोया तू कहा रकम रकम आँना तकम तकम जाना रखम रखम आवाँ तकम तकम जाना दीवाने दीवाने मैं तो सरम कर दीवाने आना, आना, जाना तुम वहां से अचानक क्यों चले आए आखिर तुम्हें हो क्या गया है तुम हर पल हर लम्हा मुझसे दूर होती जा रहे हो सपना, मुझे जिन्दगी ने ऐसे दो राय पर खड़ातर दिया है जहां पर रोश्नी तो है अगर रास्ता दिखा ही नहीं दे रहा इसकी बजे कोबरा गैंग जिसको पकड़ने का काम मुझे दिया गया है क्या उनके बारे में तुम्हें कुछ बतानी चल सका सब पता है उनके अड़े कहा है उनका चीफ कौन है तो फिर उने पकड़के खानूं के अपाले क्यों नहीं कर देते सपना आगर किसी प्रेमी ने अपनी मेभूबा को जिसम बेचते हुए देख लिया जिसे वो देवी समझता था तो उसका क्या हालोगा उसे बहुत दूख होगा तब उसे क्या करना चाहिए उसे भूल जाना चाहिए कि वो उसकी महभूबा है और से सजा देनी चाहिए और अगर वो मैभूबा की जगा है कि माहोतो है कि तुम भी जवाब देने से मजबूर हो गई न कि शम्शान में पड़ी हुई लाश कि अपनी चिता में आग नहीं लगा सकती हुआ अगर लक्षमन हमारे लिए खत्रा बन चुका है वो हमारे गले में फांसी का फंदा भी दलवा सकता है लक्षमन हमारा भाई है वो हमारे खत्रा कभी नहीं बन सकता है मगर वो एक पुलीस ओफसर है हमारे लिए खत्रा बन सकता है लेकिन यह मत भूलो कि पहले वह हमारा भाई और बाद में पुलीस ओफसर पुलीस ओफसर तो अपने बाप को भी नहीं पहचानते सर और यह तो आपका सगब भाई भी नहीं है वाकवास मत करो क्या करना चाहता हो बोलो सिर्फ यही कि कोब्रा गैंग की कानून को आपने मनाया है आप ही उसे तोड़ देंगे कान सा कानून कि जब भी किसी पुलिस वाले को हमारे गैंग के बारे में पता लग जाए उसे खत्म कर दिया जाता है तक्समान को भी खत्म कर देना चाहिए सर चाहिए कानून हम बनाते हैं उसको तोड़ने का अधिकार भी सिर्फ मुझ को है एक बात याद रखना आज के बाद ऐसा कोई आईडिया भी अगर तुम्हारे दिमाग में आया ना तो मुझ से बुड़ा कोई नहीं होगा हुआ है हम जानते हैं कि तुम हमसे नफरत करने लगा है काश मैं आपसे नफरत कर सकता नफरत ना सही लेकिन अब मुहबत में पहले वाली गर्मी भी तो नहीं रही है तब ही तो एक इंस्पेक्टर के बदन पर उसकी वर्दी रखी रह गई थी और वो पिकल गया था और मै तो इंस्पेक्टर के वर्दी तुम्हारे लिए कफन बन जाए मेरे गैंग के कुछ लोग तुम्हें खत्म करना चाहते हैं पता नहीं कौन कब तुम पर वार कर बैठे मेरा सुझाओ यह है कि तुम अपने यहां से ट्रांसफर करा के कहीं और चले जाओ और एक नहीं जिद है कि तो वह मेरा फर्ज और फर्ज ने बाते आपने अपने आपको आपके तल्दल में दसा लिया आप पुन अच्छा बुरा तोलने के तराजु को जिसने में पकड़ा वो जिद्धी भर दुख तोलता रहा अगर वो तराजु तुम अपने हाथ पक्ड़ना चाहते हो तो आप मुझे रिश्वत दे रहे हैं रिश्वत आज तक प्रशांद कुमार ने किसी को रिश्वत नहीं दी है वो अपने छोटे भाई को एक नई जिन्दगी देना चाहते हैं तो अपने आपको कानून के हवाले कर दीजे लगता है इंस्पेक्टर बात करने लगा तो इंस् छूकर पर शुक्णे ओला सर परशांद कमार नहीं हो सकता है हमने जिंदगी में हारना नहीं सीखा है। Living치 तरना नहीं सीखा है तक्षमान कि मैं फिर कहता हूं जित छोड़ दो और रुपया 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 पाप से कमाय हुए जिन रुपों की धेर पर बैठे हैं न वह एक दिन बारूत का धेर बन जाएगा और फिर आपके जिन्दगी में सिर्फ दमाके होंगे ले जाहिए रुपया नहीं चाहिए मुझे आपकी यह पापकी कमाई ले जाहिए तो महरे जगे यह गलती कुई और करता तो यह उसके जंदगी के आखर ही गलती हुट्टी पारवती आगे तू क्या हुआ हां लक्षमन ने यह शहर छोड़ों के जाने से इंकार कर दिया है इंकार कर दिया क्यों इसलिए कि अब वो एक बहुत बड़ा पुलीस ऑफसर बन गया है हां फर्जीमान और जमीर की बाते करने लगा है मुझे गिरफतार ना करके हुँ मेरे हैसानों के कीमत चुकाने के कोशिश कर रहा है तुमने तुमने उसे अच्छी तरह समझाय क्यों बहुत समझाया मगर वह समझे तब तो मैंने उसे हां तक कहा यह रुपे लो और किसी औ तक कोई फरक समया है है लेकिन पइर यह सब हमारे घरम कहले लेकिन परवती यह सबसक्र करें किसके क्लियों कि आप लो किसक लिए ने हुए आगर उसने मेरी ताह जएफी देखी ऊझाय है तो आज वे मुझे बात करूश को अच्क है आज को बात करने किश्च्छ एना जो मर्जी हो करें कि मैं आफास पुरा करूंगा लक्षमान के जिन्दगी पर किस तरह के आज नहीं आने दूगा और कल लिए वकील को बुला और अपनी यह सारी जमीन ज्यागारो कारोबार काम के नाम ट्रांसर करतेत लक्षमारद लक्षमार्दוכ अवे लख हमान यह कारा है लखमार अब लखेंविआ के बच्चे का मर गया अए साला क्या ब poker आज तू बहुत खुशनादर आ रहा है तू नहीं आप बोलो आप अब मैं राम नहीं रहा है अब मैं राम कुमार सहाब हो गया हूं यूसी मुझे अपनी हर कंपनी का चेर्मैन मना दिया है कितना खुश्चिसमत हुगा जो मुझे इसा भाई मिला जो एक मामूली कुली से अपनी महनत इमानदारी और सच्चाई के बलबूते पर आज क्या से क्या बन किया भगवान को मैंने साक्षात तो नहीं देखा अगल अग्या लगता हौज है मगर लगता है वो मेरे बहिया जैसा ही होगा अगर अनजनुन में कोई kisी को भगवान मान भी ले तो क्या उसकी बदलती क्या मतलब क्या कहला चाहता तू यही के भाईया ने इमानदारी सच्चाई और मेहनत के बल पर नहीं बलके उनका खून करके सारी दौलत कमाई है और तुम जिन कंपनियों के चैर्मेन बन गया हो ना उनकी बुनियादें बेगुनाओं के लाशों पर रखी है और वो वो पसीने टपकाने वाला कूली आज भी कूली है लेकिन फर्क सिर्फ यह है कि अब वो समान नहीं पाप का बोज उठाता है जिसे तुम भगवान समझते हो भगवान नहीं स्मगलर है कातिल है चोड है जिस जबान से तुने भाया का नमक खाया को सब्सक्राइब तैरी जबान कट के गिर के नहीं गई इसलिए इसलिए कि सच बूलने से जबान कटती नहीं बलके जबान की ताकत और बढ़ जाती है और राम, जिस नमक की तू बात कर रहा है न, उसी नमक ने इन हाथों और उनकी करदन के पीछ एक दिवार खड़ी कर दी है परना, परना मेरा फर्स उनकी करदन को पांसी का बंदा बना कर कश चुका होता अगर ये सच है कि मेरा भगवान जैसा भाई चोर है, स्मगलर है और उसके हाथ खून से रंगे हुए है तो मैं अपने भगवान के हाथ काट कर ठेक दूँगा ताके वो दुबारा पाप का बोज उठाने वाला कुली न बन सके और अगर ये जूट निकला लक्षमन तो आज के बाद राम तेरे लिए रावन बन जाएगा यहाद रखना राम क्वा वालंत हैं मैं लगता तो मुस्ट्य कुछ चुपा रहा है बताना क्या नहीं running कुछ आगे बारे में सोच रहा था या यही कहीं तूब Mensch बंकर मुझसे दूर तो तो जाएगा भूल तो नहीं जाएगा बद ऐसा कभी हो सकता है क्या अरे तू तो हमेशा मेरे साथ रहेगा यहां मेरे दिल में कि तुझे कैसे बताओ राम कि भाईया की असलियत क्या है है तुम कहोगे कि यह तुम्हारा स्थिफा है लेकिन मैं कहोंगा एक ऐसी की चिता है जिसके शब्लों के ऊपर एक बहादूर पुलिस ऑफिसर की ला शक printed एक ऐसा पुली समई जिसले और दी पहन Zwey आपने फर्स को निभाने के लिए मैं अपने खूल के एक कज़ा कर बान कर सकता हूं सर क्या वेगिन है यह मेरी एक मजबूरी है मजभूरी कैसी मजबूरी फर्स को पूरा करने के लिए कोई मजबूरी नहीं होती फर्ज की खातिर बाप अपने बेटे को त्याग देता है फर्ज की खातिर पत्नी अपने पती को त्याग देती है फर्ज की खातिर भाई भाई का खून कर देता है और इसी लोगों का नाम इतिहास में अमर हो जाता है आओ मेरे साथ यह जो लड़का यहां बंद है इसका नाम है दीपक चोरी स्मगलिंग डगेटी की हर किताब पर इसका नाम लिखा होता था आज यहां यह साथ साल की कैद काट रहा है जनते हुए कौन है यह मेरा बेटा है तुम दुश्मन के आदमी यहां कहीं मौट ढूनने तो नहीं आये जिसके पीछे मौट पड़ी हो शाकाल सहाब खुद जिन्दगी ढूनता है बेवकूफ हो तुम जो जिन्दगी ढूनने मौट के व्यापारी के पास आये हो बेवकूफ होते हैं वो जो दुश्मन के दुश्मन को दोस्त नहीं बनाते मतलब मतलब पीके का भाई इंस्पेक्टर लक्ष्मन हमें सूली पर चड़ा देना चाहता है और दूसरी तरह पीके जो भाई के मोहबत में तुम लोगों की बली देना चाहता है हाँ वो भी मेरा दुश्मन है जिसके थपड़ की गून को मैं उसकी मौत की चीख में गुम कर देना चाहता हूं फिर देर किस बात की हैं शाकाल ढाल बनकर तुमारी रक्षा करेगा मार दो उनको फिर नसिर तुम फासी के फंदे से बच जाओगे बल्कि कोब्रा गैंके चिफ भी बनोगे कोब्रा गैंके चिफ कि तो हमेशा से मेरा खाब रहा एक शकल से लेकिन ऐसे खाब हमेशा लाशों के धेर पर सजाए जाते हैं दुर्जन सब इंजाम हो गया देखो तू सब ठीक है ना ठीक ही लग रहा है मैं क्या सोच रहा हूं कि जनम दिन के शुम मौके पर इन दोनों की मंगनी का एलान कर अरे वह यह तो तुमने बहुत अच्छा है जनम दिन के मौके पर इससा अच्छा तो बहुत उन लोग लिए होई नही इसाब मुझे अभी खबर मिली है कि इंस्पेक्टर लक्षमर हमारे गैंग को गिरततार करने आ रहा है और साथ यह भी पता चला है कि हमारे गैंग का कोई आदमी उस पर डामनेंड हारबर पर हमला करके उसे खब्सक्राइब देने वाला है आप अब तुम जल्दी से हमारे आदमियों के साथ डायमंड हरबर पहुंचाओ अब दुर्जन इन दोनों को खतम करेगा और हम दुर्जन को और उसके बाद जुर्म के इस काली दुनिया के बेताज बादशाह हम बनेंगे हम हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 ह हुआ ज सोट घुआ तर झाल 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 चुछुमुमुमुमुमुछ। झालाई गुर्णै टोसे औरता कि अवें! नएंग लग्ट संदोर्ट अटरग्ड़ारग्ब अटार्टरय अटोर्टर्ट लॉज विए वर क्योओर्ट वोता इजार्ट। आज मैं दुनिया ही चोड़ कि अगले तेरे आगे तो जिन्दगी पढ़ी है चीने की अच्छा होता मुझे मौत आगे होती है लेकिन तेरी मौत तेरी मौत मेरी जिन्दगी सबसे बड़ी हार है यहार में कभी बर्दाश नहीं कर सकता यहार में कभी बर्दाश नहीं कर सकता जिस दिन तुम यह बुरे काम छोड़ दोगे न उस दिन में फिर से जिन्दा हो जाओंगा एक एक जनम तो तुमने दिया था भाया वादा करो फादा करो तूसरा जनम पर तुम ही दोगे वादा करो भाया मत बादा अच्छे लोज सरफ ले जाओंगा बाभी कितने मज रहें लोज साथ बच गये अभी तक भहिया निया है और आज वह इंस्पेटर साथ भी गाया आप है इतने तारे महमान सब बादो जिता दुम ही लोगे जाओ साथ, जाओ है. प्लवेश देख gluten यह, यह सब कैसे हो के बाइया दुश्मनों ने इसके जान ले लिए जान दे देंगे जाले लेंगे हम यारा के वास्ते मौत जुदा कर सकती है बस अब तो अपने नास्ती एक ने कही दुझे ने मानी बाइन ने ले मान कि अब दोस्त तो जोड़ कर कहा चला गया था अब मैं वापस आगया हूं कि मुझसे वादा कर अब तुम उन्हें चोड़ कर कभी नहीं जाएगा कि अब कि अब तुम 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 यहां कि मैं इस जगह रोज आती हूं जहां मेरी दुनिया उचुड़ी थी कि हां सब कुछ खातम होंगे लक्षमान के बगर जिंदगी की कोई माइने नहीं तुम जोड़ूंगा ने उन कातलों को जिन्हों ने तुम्हें स्वागन बनने से पहले विद्वा बना दिया क्या तुम खातलों का जानते हो जानता हो तो अब तक मैं उसके खून से आस्मान के नीले रंग को लाल कर देता एक बार लक्षमान ने कहा था कि वो किसी कोप्रा गैंग की असलियत जान गया है कहीं ऐसा तो नहीं की कोप्रा गैंग नहीं मैं जानते हो इस तजवीर की कीमत क्या होगी की इसकी से तो अस्करोड निस करोड इस स्वीर की मैं कीमत सिर्ट तलवार की नहीं तलवार की धार की होती है प्रशान का भाई राम पागलों की तरह लक्षमन के कातिल को ढूंड रहा है कि जब वह स्वीर को देखेगा देखती इस पर छपट पड़ेगा तब हम प्रशान से उसके पागलपन की किमत निचोड़ लेंगे तस करोड़ कि अधिया कोगरा गैंग के इसी आदमी ने मेरे दोस्कों मुस्ते चीना है और अब मैं इसकी जिंदगी से चीन लूगा नहीं राम नहीं तो मैंसा कुछ भी ले करोगे मैंने लक्षमन की लाश पर सौगंत खाई हो भाईया कि मैं उसके गातिल को नहीं छोड़ूँगा राम तुम पागल हो गया हूं लक्षमन की यहाद और उसकी जुदाए ने मुझे पागल कर दिया है मेरा यह पागल पन उसके गातिल की चिदा बन जाएगा नहीं राम नहीं मैं तरी इन हादों को नहीं रंग में दूंगा आज तक मैंने तुम्हारी किसी बात का इंकार नहीं किया मगराज पहले बार इंतकाम की आग में चलता तुम्हारा यह भाई तुम्हारी बात मनें से इंकार करता है इस वक्त तुम कहा जा रहे हो लक्षमन के हत्यारे को खत्म करने हैं लक्षमन के हत्यारे हैं हमारी गैंग एक आदमी ने शाकाल से मिलकर लक्षमन का खून कर दिया और इस बात का पता राम को चल गया तब से उपागलों के भाति उसे खोज रहा है इससे पहले कि राम लक्षमन के हत्यारे के हत्या करें मैं उसका मिन्हों खत्म करूँ आप अपने जीते जीराम को हत्यारा नहीं बंद नहीं कितने कठोर हो गयो तुम इतना खून खराबा हो और तुम पिर सोई खाब नहीं मैं तुम्हें और यह पाप करने नहीं दूगी मैं तुम्हेरे पाँ पड़ती हूं चोड़ती ऐसा मत करो मेरे पाँ में जंजीर मत डालो राम को बचाने में अगर जरा भी देर होगी तो राम का हाथ लक्षमन के हत्यारे मेरे जिन्द की बर्गे तवस्या बंग हो जाएगी हमें राम को बचाने में हाथ राम राम लक्षमन के हत्यारे का पता चल गया है कौन है वो कहा मिलेगा होटल पैरडाइस में होटल पैरडाइस होटल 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 मुग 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 जांकी ये वाजी आखरे वाजी केलेंगे हम जिन्दा हुआ तू फिर से हमने मर गए हम दुनिया से आज उठ जाएगा दुश्मन तेरा मेरे दो, मेरे दो, मेरे दो तेरी कसम, तेरी कसम, जांकि ये बाजी, आखरी बाजी, खेले ने हम जिन्दा हुआ तू फिर से हमने मर गए हम दुनिया से आज उठ जाएगा दुश्मन तेरा मेरे दो, मेरे दो, मेरे दो तेरी कसम, तेरी कसम, जांकि ये बाजी, आखरी बाजी, खेलेंगे हम तेरी कसम, जांकि बाजी, उनाया पारी कम्स, अप़ मेरे दो, मेरे दो, मेरे दो, मेरे फेलाएगा दो, मेरे अर दो..." कि अज़ देखनी की तुछ का दुनिया की हर बहां तू चल दिया भी से हमें करके बेठरा जब तक ना तेरी मौत का बदला चुकाएंगे तुष्मन तो क्या है कुद को माप करना आएंगे दुनिया से आज उठ जाएगा दुश्मन तेरा मिरबो मिरबो तेरी कसम तेरी कसम तुछ की ये बाजी आख तेरी माजी चेलेंगे हम कर दो अ कर दो लो झालिजा बुट कर दो कर दो ए्यों कर दो झालिब तो दिल बनके धड़कती है सीने में तेरी आद हर सांस बन गई है तेरी आद में परिया कि छुप हुआ तो क्या हुआ जवा देंगे हम तेरे खून के हर कतरे का के साथ लेंगे हम दुनिया से आज उठ जाएगा दुश्मन तेरा मेरे बोश मेरे बोश मेरे बोश तेरी कसम तेरी कसम जांकि ये बाजी आखरी बाजी खेलेंगे हम दुनिया से आज उठ जाएगा दुश्मन तेरा मेरे दोस्त मेरे बोश मेरे बोश तेरी कसम, तेरी कसम कि तेरा शहरे भाइके कि जाएकेimar, तेराल ठेराट ciao कर दो कर दूजा है रहाइज औरहाओ वाँ तरह भाईक जाआए लवाँगा प्रुटरी विल आदोर कि अलुटरी भाँबस इनरे विल खने में पराइज कर दो ठकादा एा फस दोर ओार झ मैं आरे जारे जुटरी आरे बारे झाएज़ काया ते ओद व्याद विल आरे ज्स दोरे इनर शबने ट झाल कर दोटार रेखार रख़ कर दो भूल है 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 प्रशान कुमार मुझे मालूम है तुम्हारे दिल पर चाकू चल रहे होंगे लेकिन जरा सोचो जब राम को फासी होगी तब तुम्हें कैसा लगेगा राम के जिन्दगी की कीमत तस करोर जो कल तुम भूद घाट पर आकेले आकर दोगे और याद रखो तुमने हमसे चाला की करने की कोशिश की या अपने पिल्लों को साथ लाए तो तुम्हारे भाई की जिन्दगी का सू पुरज हमैशा के लिए डूप जाएगा समझेए हा। झाल झाल जानता था कि तुम आपने बाल तुकुत्तों के साथ कि तुम पर गोली चलाए ताकि सब अपने बिल से बाहर आ जाए अब अगर तुम अपने भाई की जिन्दगी की सलामत ही चाहते हो तो आखेले सामने की मोटर बोट से प्रिंसें जेडियों बचाओं। झाले साथ झाले की ची जाँ झाले से बाले की जाए प्रिंसें उेड़े वंगराई वैज़ेगर ड्म ही लिद्वी झाले लिद्वी 5-18 प्रिंसें येज़े प्रेंश इज़े़ेग्र झाले वेज़ेगर जिस तरह साप बीन की आवाज पर नाशता है उसी तरह तुम आज मेरे इंशारे पर नाच रहे हो प्रशाद गुमार रेड वेली का फासला 25 किलोमेटर है और वक्त है सिर्फ 15 मिनिट 15 मिनिट के बाद वीडियो के ऐसे पोली स्टेशन पहुंच जाएगा तुमारे लिए सामने सफी तरहन की अमबसेटर कार खड़ी है कि अजीव इत्तफाक है आज से ठीक 15 साल पहले आज ही के दिन इसी जगे पर तुमने मेरा माल लूटा था पीके और आज तुम उसे सूथ समय लवटाने आये हो अरे पंद्रह साल पहले जो तेरा अंजाम हुआ था ना आज उसी को दोराने आया मरने से पहले कुछ लोगों को चीखने की आदत होती है लेकिन मैं उसका बुरा नहीं मानता है अब रूपिया मेरे हवाले कर दो कि कि ये तुम्हारा का फन है लेकिन इसमें दफन मैं तुम्हें करूंगा कि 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 आप टेरी गोलिया अपने बुलेट प्रूफ जैकर से टगरा के लॉट गई तुने हम पे गोली चलाई ना हम गिर गया तुम समझा साला हम मर गया है लेकिन शागाल हेली कॉप्टर बैटे मेरे आदमी ने तुम्हारे इस खूनी कारणामे की तस्वीर वीडियो कैमरे में उतार लिए अब ऐसा है कि इस कैसिट को अदालत में पेश करने पे अदालत फौरन मान लेगी कि मैं मर चुका हूँ और मेरा खुन तुमने किया है लेकिन पीके तुम भूल गये हो कि तुम अभी तक जिन्दा हो जिन्दा हो ये तो सिर्फ तुम जानते हो शाकाल अदालत तो वही मानेगा जो कैसिट दिखाएगा उनको अरे हम तो कई भी छुप जाएगा उस वक्त बहार निकलेगा बेटा जब तुम्हारा गर्दन फास कि अधिनी के फंदे में कसके तोड़ दिया जाएगा अब इस शराफा से देता है कैसे याव को नया धंदा करवाओं हिली कॉप्टर बहुत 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 शुक्रिया यह क्या करें व पागल हो गया है तो महट जानते नहीं इसने क्या किया यह खुरी मर गया इसने सिर्फ लक्षमन कहते हैं यह खुन नहीं किया बगि मेरी जिंदगी भर के तुमस्ता का खुन कर दिया नहीं से छोडूगा ने मगर मैं कोबरा ग्यांग के एक एक अन्मी को चुन चुन के मारूंगा उनकी जिंदीगी का नामों निशान में टड़ादूगा मैंने फैसला किया है कि मैं कोबरा ग्यांग के चीफ के खुन से अपने माथे पर तिलक लगांगा अरे तुम कहा जा रहे हो हालो राम हाँ बोल रहा हूं कोब्रा गैंग के चिफ तक पहुंचने की सीड़ी का नाम है लीना वह अज शाम को चार बजे जेल से छूटने वाली है उसके बाए हाथ पर कोब्रा का निशान है च바‍ मैंने फूटने वाओ पर कोब्रा ओ Meg है अज ⁙ यह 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 Stand झाल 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 कर थेटेश्य दुझा जन्टोट क्या थे आपको फाई मुझे वाद आले का तो अध्रत मुझे आगा थे ऐसे प्रेंटे के सब्सक्राद कदीनर है ओरा थे लुद्धी आप थे आपको पासे खूड़ हो अन्या है अध्रत की श्रुड़ाय यहां चाहित इंप अधर आंड़ ऌाम भी ऑः इतो भंध सुनूगा मही थांट तक चोड़ोंगा नहीं अणन्चान्टे बाखालोंगा है हता है यह यह चुट, जफान यह आए हुआ है कोभरा ज्यांट के चीफ आप है यह लुझ मीनलाग है यह में जी जीमन की खाल दिया कातिल कोई है में उसके मौत के जिम्मदार ये है हाँ मैं ही उसकी मौत का जिम्मदार हूँ उठाव बंदू और कर दो मेरा सीना चल ले और मेरे खून से अपने माते पतिल्ग लगा कर उस कसम को पूरा करो जो तुमने लक्षमन की चिता पर खाई दी तेरी कसम भी पूरी हो जाएगी और मेरे पापो का प्राशित में हो जाएगा चला गोलियां चला गोलियां नहीं यह लीना की जान लेनी की कीमत जो किसी को मेरा नाम बताने के लिए जिन्दाई नहीं रही और यह राम को पीके की असलियत बताने की कीमत जिसकी वज़े से राम की दिल में उसके लिए नफरत का जहर भर गया और यह है राम की लाश को शमशान में जलाने की कीमत शाकाल साथ आपकी राम से क्या दुश्मनी है राम से दुश्मनी की वज़े है तुमारी मुझसे दोस्ती क्या मतलब मतलब रामी तुमारे भाई का कातिल है राम मेरे भाई का कातिल पीके का भाई राम अब मैं प्लिकिस्क डॉल के हर गोडी पर पीके के खानदान का नाम लिक तूँगा इस इंतकाम की जंग में शाकाल तुम्हारे साथ है क्वब्रा जांग के चिफ के आप है कि यह लक्ष्मन के कातिल भी आप है लगवरे लगवर निए लगवर्थ के कातिल है इन फेल से लृष्मन माला गया उसका कातिल को भी वाला उसके मौत के जिम्मदार यह है उसका कादिल कोई भी हो वाला उसके मौत के जिम्मदार यह है क्या हुआ ऐसे क्यों कर रहे हो यह सब क्या हो के पारोती यह सब क्या हो गया सब ठीक हो जाएगा मैं मैं राम को वापत ले आओगी नहीं हाँ कि राम अब कभी वापस नहीं आगा परवाती है कि मैं अपने भाई को अच्छी तरह जानता हूं कि उसने मेरी तस्वीर पर गोली चुला कर इस बात को सामित कर दिया कि यो उसे कितनी नफरत करता है वो जरूर वापस आएगा मैंने उसे पाल पोजकर बढ़ा किया है वो मेर तो मेरे पास लियाओं पार्वाती न तुम्हें वाचन देता हूं मैं अपने भाई के लिए सब कुछ चोड़ दोगा तुम उसे सिर्ज मेरे पास लियाओ किसे वित्र मेरे पास लियाओ लिया उसी राम, तुम घर लोट जाओ। किस घर की बात कर रहे हैं। जिसकी सब उमीदें, सब आशाएं तुम पर हैं। नहीं रिटा, मेरे लिए वो घर नहीं। उसकी तिवारों से मुझे पाप की कमाई की बू आती है। ऐसी बाते नहीं करते हैं, राम। क्या खून का रिष्टे कभी तूट सकता है। बाबी, रिष्टें सिर्फ खून से नहीं वाकरते। तुम्हारा मेरा खून का कोई रिष्टा नहीं। मगर इसका मतलब यह तो नहीं, कि तुम मेरी माँ ऐसी नहीं। और जिस खून के तुम बात कर रही हो न। भाईया अगर मेरे बड़े भाई हैं, तो मेरे छोटे भाई के कातिल भी वही है। ऐसा मत बोल राम। तेरी इस तरह चले आने के बाद, तेरे भाईया बिलकुल टूट से गए हैं। अगर मैं वक्त पढ़ना पॉस्ती, तु पतानी हो क्या कर बैठते। तु घर वापस चल रहा ह। तु नहीं जानता तेरे भाईया तुसे कितना प्यार करते हैं। प्यार मैं भी बहुत करता हूँ थे। तु शायब ची कह रहा ह। लेकिन, लेकिन तेरे भाया हमेशा ऐसे नहीं थे, जमाना ने उन्हें अच्छा आत्मी रहने नहीं दिया, हम दोनों को बचाने के लिए उनको ये रास्ता अपना ना पड़ा, तुझे सुखी देखने के लिए वो कुछ भी कर सकते हैं, वो ये भी भूल जाते हैं, क्या उनक जान की जरूरते हैं, उसकी जिन्दगी से बढ़कर नहीं होती, और अपनों की प्यार में अंधा होकर गलत रास्ता इक्तियार कर लेने का मतलब मेरी समझ में नहीं आता भावी, देख राम, मैं ये सब कुछ नहीं जनती, मैं, मैं तुसे भीक मंगती हूँ, तु घर वाप सपना देखते देखते, अगर अचानक नीन टूट जाए, तो क्या वो सपना दुपार देखा जा सकता है भावी, नहीं ना, मेरा सपना भी टूट चुका है, नहीं राम, ये, अभी, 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 प्राम, अभी, अभी, अभी अभी, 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 अभी? यह जो पर बहुत कम है मैं तेरे भाइया से वादा करकर आई थी तुझे घर वापस लेकर जाओंगी मने से पहले मैं तद वादा पूरा करना चाहती हु नहीं आए आई आसा मत को भाभी तुम्हारा वादा पुरा होगा और तुम्हें कुछ नहीं होगा भाभी अजलो घर च दोब रही है आख कित दूबुप रही है काश कि अ करा काया रही एนा ऐसलो थे इं कि और च यह तुह और लूग mês मैं जानदा था तो घर लोटके मेरे बास वापस जुरूर आएगा चल आज मुझको चुके तू कसम खा कि आज के बाद तू कभी हमें छोड़के नहीं जाएगा कसम खा यहायँ तू क्या हूँ था चल करा है यह थे लोटोस पार्वक को अधिया आपके दिश्मनों यह गोलिमारों ना सब अधी यह सब क्या हो गया है यह सब क्या हो गया? मैं तुम्हारे भाइको वापस लेआए हूँ तुम्हारा भाइक वो कभी तुम्हेट नहीं जाएगा मगर मैं तुम्हेटगा नहीं नहीं मैं आग्याओं सब ठीक हो जाएगा तक्षिर में शाहिट है तक पार होती पारवती, तुम मुझे छोड़का चली गए लेकिन तुम्हारी इस मौत में मेरे सीने में एक चौला मुकी बर दिया है और इस चौला मुकी की आख से मैं उन तमाम दुश्मनों को जिन्दा चला दूँगो जिन्होंने तुम्हारी चान ली है भाईया, इंतकाम की इस चंग में मैं तुम्हारे साथ हूँ आपकाम की अ हुँ आयाए ओ प्हारे साथ कि अ पर दूज बर दूँए झाल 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 हुआ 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 है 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 हुआ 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 है है ये लिजे भाईया ये लो निकल निकल भार राम सदो निकल ये लिजे भाईया और इनको इनके किये की सजा दीजिए ल्या I am माई लोड़्यो निकल्स ड़ाईयulा निकी वाईय विल आजजयू मैं ये भाईया कोलि मार येना है बोचार एंब कोलि भाईया 3 2 5 2 कृईंधे अब क किया रह भया बया। बया किल देंग! है इसने किल देंग बया! आज सब कुछ खतम हो गया, सब कुछ खतम हो गया, राम, दोस्त भी, दुश्मन भी, अपने भी पराये भी, अब मैं बहुत ठक गया हूँ, बहुत ठक गया हूँ, बहुत ठक गया हूँ, चल, अपने आपको परीस के हमाले करके, अपने पापो का प्राशित कर लेता हूँ, तभी शायद परवती के अपने वशानती मिले, चल, मैं आपके साथ हूँ मैं यहाँ, कि एसाथ हूं भूप आप एफ आप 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 जिन्हाना क्या नाम है मिरा है शाकाल मेरे नाम का मतलब जी वो शाकाल जी याने मौत का बादशाह और मौत के बादशाह को कभी मौत नहीं आगी लेकिन उन दोनों को जरूर मौत आएगी जरूर आएगी चलो कि वप लेकिन आएगी लेकित, बादशा, याम मौत आएगी चलो north upon 해서, दिसस्रीष का ओज को के घत आएगी याली, जरूर िचे लexist है, कि अभू ओग जो ढगी मौत आएगी घरूर ओगी याली, मौत अचैया, वी याली जलाएगी, जन एकिनुर भेगी जोूरातभी, भेफ कर दो झाड़ है झाल झाल कि अजया है जुदरोंगा है। ए कल रहार राख खाई खुब है। कियो ब subscribed 3 अपने बाप को जिन्दा देकर हैरान हो गया क्या है 듯RO मेर गॉलिया तेरे बुलेट प्रूब जाकेट से तकराकर लाउड गई थी। उसी तरह तेरी गॉलिया भी तपर कर दक करना कर लाउड गई। प्रसान्य कुमार और पीके अब आज मेरे हाथ मेरे, मेरे। वभर हिम्मत है तो नीचे हां नमर- Phukol-Poto- Goal-Conest कने, ति छेक रिनल ऑखी है। झार। झार। कार सुआए Hare। राम्सरे Киリ कार सिवे रेल OS याख! ने, ये, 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 ये! ये! ऑाख्री बाजी! ये! अएया! राम, ऴृर मेरे भाई! राम! ये, ये! भाई यह आपने क्या किया मेरी जान बचाने के लिए राम तेरे लिए तुम्हें कुछ भी कर सकता हूं भाई मेरा वक्त पूरा हो गया है मैं जा रहा हूं लेकिन जाने से पहले मुझे एक वादा करना होगा जिंदगी में कितनी भी तकलीफें हैं कितने भी कर्ष्ट क्यों जिलने पड़े तो कभी पाप के रास्ते पर नहीं जाएगा आपको कभी अपने सीने से लिए लगाएगा हम मुझे वचन देगा हां मैं वचन देता हूं भाई यह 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 कितने तो कुद है였습니다. झाल झाल झाल